दोस्तों नमस्कार, SKD HUNKAR चैनल में आप सभी बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों मैं फिर से आप सबके सामने हाजिर हूं banknifty के एक नए लर्निंग वीडियो के साथ। सो फ्रेंड्स मैं आप सभी लोगों को बताना चाहूँगा आज 10 अक्टूबर है। आज के दिन फ्रेंड्स हमने क्या ट्रेड लिया, हमें कितना प्रॉफिट लॉस हुआ, मैं आपको अपने ऑर्डर बुक और पोजीशन बुक में ले चल करके लाइव प्रूफ दिखाऊंगा। उससे पहले फ्रेंड्स मैं आप सभी लोगों को डेट और टाइम दिखाना चाहूँगा। यहाँ पर फ्रेंड्स आप ऊपर देख पाएंगे जब मैं वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा हूँ पाँच बज के पच्चीस मिनट हो रहा है। डेट देख सकते हैं यहाँ पे थर्सडे 10 अक्टूबर। चलिए फ्रेंड्स मैं आपको पोजीशन बुक में दिखा देता हूँ। यहाँ पर फ्रेंड्स आप देख पाएंगे आज के दिन हमने banknifty में फ्रेंड्स एक लॉट हमने बाई किया था इक्यावन हज़ार चार सौ के कॉल में, जिसमें आप देख पाएंगे फ्रेंड्स तीन सौ तीस रुपये का मुझे प्रॉफिट हुआ है। मैं आपको ऑर्डर बुक में दिखाना चाहूँगा तो यहाँ पर फ्रेंड्स आप देख पाएंगे मॉर्निंग में दस बज के छत्तीस मिनट पर हमने एक लॉट तीन सौ पंचानवे रुपये प्राइस में बाई किया था, जिसके बाद आप देख पाएंगे चार सौ सत्रह रुपये प्राइस में फ्रेंड बारह बज के दो मिनट पे हमने सेल किया है। लगभग डेढ़ घंटे हमने इस ट्रेड को होल्ड किया और यहाँ पर फ्रेंड्स हमने बाईस पॉइंट कैप्चर किया है। और मैं आप सभी लोगों को बोलना चाहूँगा फ्रेंड्स, पिछले कुछ दिनों से मैं वीडियो नहीं बना पा रहा था क्योंकि मैं काफ़ी लंबा टूर पे चला गया था। और मैं आप सभी लोगों को बताना चाहूँगा फ्रेंड्स, कल के दिन मुझे लगभग छः सौ चार सौ रुपये का प्रॉफिट हुआ था, जिसका स्क्रीनशॉट मैंने टेलीग्राम चैनल पर शेयर कर दिया था। उसके पिछले दिन फ्रेंड्स मुझे आठ सौ रुपये का प्रॉफिट हुआ था और वो भी स्क्रीनशॉट हमने टेलीग्राम पे शेयर कर दिया था। बट इसके पहले फ्रेंड्स पिछले लास्ट फ्राइडे को मेरा काफ़ी बड़ा लॉस हो गया था, जो मैं आप सभी लोगों को नहीं बता पाया। और वो लॉस फ्रेंड्स इतना इतना बड़ा हो गया था कि जो हमने एक महीने में प्रॉफिट बुक किया था, लगभग फ्रेंड्स हमने अपने आप स्टॉक के डीमेट अकाउंट में पाँच हज़ार पचपन सौ रुपये के आसपास हमने फंड को ऐड किया था banknifty में ट्रेडिंग करने के लिए। और उस पैसे को फ्रेंड्स लगभग हमने डबल कर दिया था, क्योंकि अप स्टॉक में हमारा फंड नौ दस हज़ार के आसपास हो गया था और बारह सौ रुपये हमने एक दिन ज़ेरोधा में ट्रेड लिया था, तो उस डीमेट अकाउंट में भी प्रॉफिट था, तो वो बारह सौ रुपये मैंने वहाँ से निकाला नहीं था। तो लेकिन मेरा जो प्रॉफिट था फ्रेंड्स वो लगभग ग्यारह बारह हज़ार के आसपास चला गया था। बट पिछले फ्राइडे या थर्सडे था फ्रेंड्स, मुझे डेट नहीं याद आ रहा है, मैं अभी आपको आप स्टॉक के डीमेट अकाउंट में ले चल करके दिखा दूंगा। उस दिन फ्रेंड्स हमने एक इतनी बड़ी गलती किया कि हमने ट्रेड को होल्ड कर लिया। और वो होल्ड भी हमने क्यों किया, मैं आपको चलिए पहले तो आप स्टॉक के डीमेट अकाउंट में दिखाता हूँ कि उस दिन मेरा लॉस कितना हुआ, जिससे आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा। यहाँ पर फ्रेंड्स आप देख पाएंगे मैं अप स्टॉक के डीमेट अकाउंट पर आ चुका हूँ। ये फ्रेंड्स अप स्टॉक का न्यू एप्लीकेशन है और आपको फ्रेंड्स अगर अपना पीएनएल रिपोर्ट वगैरह देखना है तो उसके लिए आपको सिंपली यहाँ पे अकाउंट वाला ऑप्शन शो कर रहा है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद ऊपर फ्रेंड्स आपका नाम और यूजर आईडी शो करेगा, तो सिंपली यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स इस तरीके से आपके सामने डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर आप देखेंगे आपको यहाँ पे ऊपर रिपोर्ट लिखा हुआ शो कर रहा है, तो हमको फ्रेंड्स यहाँ पे अगर पीएनएल देखना है तो इसके लिए रिपोर्ट्स वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आप लेजर देख सकते हैं, प्रॉफिट लॉस देख सकते हैं रिपोर्ट उसका। तो यहाँ पे चलिए फ्रेंड्स मैं प्रॉफिट लॉस रिपोर्ट पे क्लिक करने के बजाय लेजर पे पहले क्लिक कर देते हैं। तो लेजर पे फ्रेंड्स आप देखेंगे यहाँ पे एट्टी नाइन रुपये था मेरे अकाउंट में, जो सेबी के नियम के अनुसार वो एट्टी नाइन रुपये ऑटोमेटिक मेरे अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दिया गया है। और यहाँ पर फ्रेंड्स मैं आपको दिखाना चाहूँगा जो लॉस हमारा हुआ था, यहाँ पे मैं थोड़ा सा मुझे लगाना पड़ेगा।
Include M T F financial year, ये यहाँ पे फ्रेंड्स चेक नहीं होगा, फिर से मैं रिपोर्ट में जाना होगा, प्रॉफिट लॉस पे में जाना होगा। यहाँ पे जाने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आप देखेंगे अगर आपको फ्यूचर एंड ऑप्शन का अगर आपको चेक करना है पीएनएल, क्योंकि यहाँ पे आप ऊपर देखेंगे प्रॉफिट एंड लॉस में आपको इक्विटी लिखा हुआ शो कर रहा है, तो हमें फ्यूचर एंड ऑप्शन का प्रॉफिट लॉस देखना है, तो उसके लिए यहाँ पे फिल्टर वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ से फ्रेंड्स आपको फ्यूचर एंड ऑप्शन का यहाँ पे जो कॉलम दिख रहा है इसको आपको सिलेक्ट कर लेना है और यहाँ पे नीचे आपको डेट का भी ऑप्शन आ रहा है, तो आप डेट भी यहाँ से चेंज कर सकते हैं। मान चलिए मैं आपको पिछले महीने का दिखाना चाह रहा हूँ सितंबर मंथ का, तो यहाँ पे मैं सितंबर मंथ का पूरा डेट सेलेक्ट कर लेता हूँ, एक सितंबर से लेकर के तीस सितंबर तक, या इसको मैं बढ़ा के अक्टूबर का भी डेट ले लेता हूँ, क्योंकि अक्टूबर में यहाँ पे फ्रेंड्स ट्रेड हुआ नहीं है। तो चलिए मैं दस अक्टूबर का डेट ले ले रहा हूँ। उसके बाद यहाँ पे मैं कंफर्म पे क्लिक कर देता हूँ। इसके बाद फ्रेंड्स आपको सिंपली गेट रिपोर्ट पे क्लिक करना है और यहाँ पर फ्रेंड्स आप देख पाएंगे पूरे महीने में मुझे जो लॉस हुआ है वो पाँच हज़ार सात सौ सत्तर रुपये का मुझे लॉस हुआ है। और ये लॉस फ्रेंड्स आप यहाँ पे देख पाएंगे आपके सामने डैशबोर्ड ओपन हो गया है। यहाँ पे फ्रेंड्स आप देखेंगे दो तारीख को हमने ट्रेड लिया था, जिसमें आप देख पाएंगे मुझे छः सौ इकतीस रुपये का ब्रोकरेज के साथ लॉस हुआ है। ग्रॉस लॉस जो है मेरा वो पाँच सौ चौबीस रुपये का है। और इस दिन का फ्रेंड्स आप जाके टेलीग्राम चैनल पर चेक करेंगे तो ये मेरा प्रॉफिटेबल ट्रेड था जो मैं बड़े टारगेट के लिए होल्ड किया था, जिसके बाद मुझे लॉस हुआ। इसके बाद सेकंड वाला भी देखेंगे, थर्ड जो तीन सितंबर को हमने लिया था, इसमें दो सौ अट्ठाईस रुपये का लॉस, ब्रोकरेज मिला के दो सौ अस्सी रुपये का। इस दिन भी फ्रेंड्स आप टेलीग्राम पे जाके स्क्रीनशॉट चेक करेंगे तो ये प्रॉफिटेबल ट्रेड था जो बड़े टारगेट के चक्कर में लास्ट में स्टॉप लॉस लेना पड़ा। चार तारीख को देखेंगे प्रॉफिट में था नब्बे रुपये का। यहाँ फ्रेंड्स चार तारीख को भी आप जाके टेलीग्राम में चेक करेंगे तो अठारह सौ रुपये का प्रॉफिट आ रहा था मुझे, बट हमने प्रॉफिट बुक नहीं कर पाया, तेज़ी से मार्केट नीचे आ गया तो नब्बे रुपये का प्रॉफिट में हमने एग्जिट किया। पाँच तारीख को देखेंगे यहाँ पे हमारा छः सौ चालीस का लॉस है, ब्रोकरेज मिला के आठ सौ बासठ रुपये का। और उसके बाद फ्रेंड्स देखेंगे दस तारीख को यहाँ पे पाँच सौ पच्चीस का प्रॉफिट, ग्यारह तारीख को हमने ट्रेड नहीं लिया, बारह तारीख को आप देखेंगे दो सौ सत्तर रुपये का लॉस, इस दिन भी फ्रेंड्स प्रॉफिट था। उसके बाद आप देखेंगे तेरह को प्रॉफिट है, सोलह को प्रॉफिट, तेरह को मैं दिखाना चाहूँ तो आप देख सकते हैं छः सौ तीस रुपये का प्रॉफिट, सोलह को आप देख पाएंगे छः सौ पचहत्तर का प्रॉफिट। बीच में फ्रेंड्स हमने ट्रेड नहीं लिया है जो आपको बीच में खाली दिख रहा होगा, या उस दिन शनिवार संडे भी हो सकता है। अठारह तारीख को फ्रेंड्स आप देखेंगे दो सौ पचहत्तर रुपये का लॉस, और इस दिन भी फ्रेंड्स मेरा ट्रेड प्रॉफिटेबल था, इसका आप स्क्रीनशॉट टेलीग्राम पे देख सकते हैं। उन्नीस का आप देखेंगे फ्रेंड्स पच्चीस रुपये का प्रॉफिट, उस दिन हमने इसको एग्जिट कर दिया था कॉस्ट टू कॉस्ट। और उसके बाद बीस का आप देखेंगे फ्रेंड्स चार सौ छब्बीस रुपये का प्रॉफिट, उसके बाद तेईस का आप देखेंगे तेईस को नौ सौ रुपये का प्रॉफिट, पच्चीस को आप देखेंगे सौ रुपये का प्रॉफिट है, छब्बीस को आप देखेंगे अट्ठारह सौ पैंतालीस रुपये का प्रॉफिट है। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे सत्ताईस तारीख को या हाँ सत्ताईस तारीख को हमने ट्रेड को होल्ड कर लिया था।
बाई करके। और ये गलती क्या हुई थी फ्रेंड्स, मैंने दो बजे के आसपास banknifty का कॉल साइड, उस दिन मार्केट डाउन ट्रेंड में था और हमने कॉल साइड एक डिप में बाइंग के लिए ऑर्डर पहले से ही लिमिट ऑर्डर प्लेस कर दिया था दो बजे के आसपास। और उसके बाद मेरी मीटिंग स्टार्ट हो गई और मुझे याद नहीं रहा कि मैंने कोई भी ऑर्डर प्लेस किया हुआ है बाई करने के लिए banknifty में। और मैं अपने मोबाइल को फ्रेंड्स देखता हूँ तीन बज के सत्रह मिनट पर, तो तीन बज के सत्रह मिनट पे फ्रेंड्स वो जो हमारा स्ट्राइक प्राइस था वो ऑर्डर एग्जीक्यूट हो चुका रहता है और वहाँ से मुझे सात सौ रुपये का प्रॉफिट आ रहा था। बट मैं उस बीच में देख नहीं पाता हूँ क्योंकि मैं जब वॉच करता हूँ, जब मैं अपना डीमेट अकाउंट ओपन करता हूँ तो उस समय टाइम तीन बज के सत्रह मिनट होता रहता है। जो जिस टाइम भी मुझे डेढ़ सौ से दो सौ रुपये का प्रॉफिट उस समय भी मुझे दिखता है। बट फ्रेंड्स एक बार मुझे लगता है कि मैं यहाँ पे प्रॉफिट बुक कर लेता हूँ क्योंकि मुझे मालूम नहीं था कि मेरा ट्रेड बाई हो चुका है। बट यहाँ पर गलती क्या कर दी है फ्रेंड्स, हमने 10 मिनट होल्ड कर लिया कि यहाँ से एक रिकवरी आ सकती है। उसके बाद फ्रेंड्स हमारा जो पीएनएल था वो 200 को लॉस में जाके मार्केट बंद हो गया। और नेक्स्ट डे बीटीएसटी में मेरा जब मार्केट खुला तो 1500 का लॉस आ रहा था क्योंकि बाजार गैप डाउन खुल गया था। उसके बाद बाजार में तगड़ा प्रॉफिट बुकिंग हुआ, बाजार नीचे आया, जिसके बाद मेरा लॉस तीन हज़ार पैंतीस सौ को होने लगा। फिर जा कर के फ्रेंड्स हमने यहाँ पे गलती क्या किया, क्वांटिटी को हमने बढ़ाना चालू कर दिया, एवरेज करने लगा और लगभग मेरी क्वांटिटी हो गई थी 240। और जिस 240 क्वांटिटी को फ्रेंड्स हमने आर पार के लिए बाई करके छोड़ दिया कि अब जो होगा देखा जाएगा, क्योंकि लॉस मेरे लिमिट से बड़ा हो चुका था। और यहाँ पर मैं गलती पे गलती, गलती पे गलती मैं करते जा रहा था क्योंकि मैं लॉस वाली चीज़ों को एवरेज कर रहा था जो कि नियम के हिसाब से नहीं करना था। और मुझे यहाँ पे 300-500 को लॉस में एग्जिट कर देना था। और जिस दिन हमने ट्रेड लिया था उसी दिन जब मैंने देखा कि डेढ़ दो सौ प्रॉफिट आ रहा है, मुझे तब भी एग्जिट कर लेना था। लेकिन फ्रेंड्स वहाँ पे लालच बोल सकते हैं आप या एक होप बोल सकते हैं, उम्मीद में मैं उस ट्रेड को होल्ड करता हूँ, जिसका लॉस आप देखेंगे यहाँ पे एक अक्टूबर को आपको शो करेगा नौ हज़ार अड़तालीस रुपये का ब्रोकरेज मिला के फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हैं नौ हज़ार पंचानवे रुपये का। और यहाँ पे फ्रेंड्स प्राइस नहीं दिख रहा है कि हमने क्या बाई किया था, इसके लिए भी आगे इसी में जाके चेक करना पड़ेगा। तो banknifty का ही फ्रेंड्स हमने कॉल साइड का ट्रेड लिया था। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपने देखा कि हमने अच्छा खासा एक महीने में पैसे को डबल किया। डबल करने के बाद वो पैसा जीरो होने में समय नहीं लगा, एक दिन में हमने वो सारा पैसा गंवा दिया। और जिसके बाद फ्रेंड्स हमने दो तीन दिन ट्रेड नहीं किया, बंद कर दिया था ट्रेड, क्योंकि मैं बाहर भी था टूर पे, वीडियो वगैरह भी नहीं बना पा रहा था। तो अभी पिछले दो तीन दिन से फ्रेंड्स हमने फिर से स्टार्ट किया है। और अभी भी आप देखेंगे, मैं आपको टेलीग्राम पे ले चल करके दिखाना चाहूँगा। यहाँ पर फ्रेंड्स आप देख पाएंगे मैं टेलीग्राम चैनल पर आ चुका हूँ। यहाँ पर फ्रेंड्स हम ऊपर जाते हैं तो आप देखेंगे ऊपर आपको डेट दस अक्टूबर शो कर रहा है। तो नौ अक्टूबर का फ्रेंड्स मैं आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पे आप देख पाएंगे नौ अक्टूबर फ्रेंड्स कल था। कल हमने निफ्टी में एक लॉट बाई किया जिसमें मुझे छः सौ का लॉस हुआ। उसके बाद banknifty में आप देखेंगे एक हज़ार अट्ठावन का प्रॉफिट हुआ। अगर मैं लॉस को माइनस कर दूँ तो चार सौ रुपये का मुझे इस ट्रेड में प्रॉफिट हुआ है। यहाँ पे आप बाई सेल प्राइस भी देख सकते हैं फ्रेंड्स, ग्यारह बज के उनसठ मिनट पे हमने पचास आठ सौ कॉल तीन सौ प्राइस में लिया था, जिसको हमने यहाँ पे देखेंगे ग्यारह उनसठ पे लिया था। बारह तीन में यानी चार से पाँच मिनट के अंदर फ्रेंड्स आप देखेंगे हमने छियालीस पॉइंट कैप्चर किया। निफ्टी में फ्रेंड्स आप देखेंगे यहाँ पे हमारा जो सेल प्राइस है वो सेवेंटी नाइन रुपये में हमने सेल किया है। और मेरा जो बाई था फ्रेंड्स यहाँ पे वो नाइन्टी फाइव रुपये के आसपास समथिंग मेरा बाइंग प्राइस था, नाइन्टी थ्री या नाइन्टी फाइव के आसपास। उसके बाद फ्रेंड्स आप देखेंगे सेकंड ट्रेड हमने लिया पचास आठ सौ कॉल में दो सौ तीस रुपये प्राइस में फिर से हमने एंट्री किया। फिर आप देखेंगे दो सौ चौवन रुपये प्राइस में हमने सेल किया। यहाँ भी आप टाइम देख पाएंगे, हमने स्कैल्पिंग किया था मात्र एक से दो मिनट के अंदर। आप देखेंगे यहाँ पे हमने चौबीस से पच्चीस पॉइंट हमने कैप्चर किया था। तो यहाँ पे भी फ्रेंड्स आप देखेंगे चार सौ रुपये मेरा प्रॉफिट रहा था। इसके एक दिन पहले आप देखेंगे हमने आठ अक्टूबर से ट्रेड को फिर से स्टार्ट किया banknifty में। तो यहाँ पर भी आप देख पाएंगे मैं वीडियो नहीं बना पाया था। banknifty का फ्रेंड्स हमने एक लॉट लिया था जिसमें आठ सौ पच्चीस रुपये का मुझे प्रॉफिट हुआ था। यहाँ पे आप टाइमिंग भी देख सकते हैं, दो बज के चौवन मिनट पर फ्रेंड्स तीन सौ दस रुपये प्राइस में हमने बाई किया था और तीन बज के तीन बजे नेट आप देखेंगे तीन सौ पैंसठ रुपये प्राइस में हमने सेल किया। लगभग फ्रेंड्स पचपन पॉइंट हमने इस ट्रेड में कैप्चर किया था। और उसके पहले आप देखेंगे फ्रेंड्स हमने कोई भी banknifty में ट्रेड नहीं लिया था। लास्ट मेरा जो लॉस था, जैसा हमने आप सभी लोगों को बताया, यहाँ पे आप देख पाएंगे अक्टूबर चार का आपको यहाँ पे शो कर रहा है। अच्छा, चार अक्टूबर को भी फ्रेंड्स हमने ट्रेड लिया था, बस मुझे ध्यान नहीं था। यहाँ पे आप देखेंगे हमने पीएनएल स्क्रीन वगैरह शेयर किया है। तीन सौ तीस रुपये प्राइस में हमने बाई किया था, तीन सौ पचहत्तर रुपये प्राइस में हमने सेल किया था। तो यहाँ पर फ्रेंड्स अभी तीन चार दिन से कंटिन्यू हमारा देखेंगे लगातार प्रॉफिट आ रहा है ट्रेड में। एक्यूरेसी फ्रेंड्स मैं अच्छी बोल सकता हूँ कि अस्सी से नब्बे परसेंट मेरे ट्रेड प्रॉफिट में जा रहे हैं। भले वो टारगेट आपको छोटा दे रहे हो, तीन सौ दे रहे हो, पाँच सौ दे रहे हो, हज़ार रुपये दे रहे हो, बट प्रॉफिट दे रहे हैं फ्रेंड्स। ये चीज़ तो आपने देख लिया। बट यहाँ पे होता क्या है फ्रेंड्स कि लोग जो नहीं सीखे हैं वो चलिए लॉस कर रहे हैं, क्योंकि उनके पास नॉलेज नहीं है, उन्होंने सीखा नहीं है, वो तुक्के में काम कर रहे हैं। तुक्के में किसी दिन प्रॉफिट आ जा रहा है, किसी दिन लॉस हो जा रहा है, तो ये उनका चल रहा है। तो वहाँ पे एक रीज़न है क्योंकि उन्होंने सीखा नहीं है इसलिए उनका लॉस हो रहा है। बट आप दूसरी जगह पे देखेंगे कई ऐसे लोग हैं मार्केट में जिनको किसी को तीन साल हो गया, किसी को पाँच साल हो गया, किसी को दस साल हो गया, किसी को पंद्रह साल हो गया, बट आज भी वो इस मार्केट में लॉस में हैं, प्रॉफिटेबल ट्रेडर नहीं बन पाए। सीखे तो हैं फ्रेंड्स, उन्होंने समय भी दे दिया है, सीख भी चुके हैं, उनके पास नॉलेज भी अच्छा खासा है, बट एक अच्छी नॉलेज होने के बावजूद भी वो प्रॉफिटेबल ट्रेडर नहीं है। इसके पीछे फ्रेंड्स बहुत बड़ा रीज़न है। सीखने के बाद आप और ज़्यादा गलतियाँ करना चालू कर देते हैं और ज़्यादा दिमाग लगाने लग जाते हैं, जिसके बाद आपको लॉस होता है। यहाँ पे फ्रेंड्स प्रॉफिटेबल ट्रेडर बनने के लिए आपको सीखने के साथ साथ यहाँ पे डिसिप्लिन बनाना है, आपको नियम बहुत तगड़े बनाने हैं और उस नियम का पालन आपको बिल्कुल करना है। जिस दिन आप नहीं करेंगे उस दिन, जैसा कि आप मेरी गलती को देख ही रहे होंगे कि एक दिन हमने जो गलती किया वो हमारे पूरे एक महीने के प्रॉफिट पे भारी पड़ गया, एक महीने में हमारा कैपिटल पूरा वाइप आउट हो गया। तो अगर इस तरीके की गलती फ्रेंड्स आप सीख के महीने में या आप दो महीने में या छः महीने में अगर आप इस तरीके की गलती, बड़ी गलती करते हैं तो आपका कैपिटल जीरो होने में समय नहीं लगेगा। यहाँ भी बहुत सारी चीज़ें हैं फ्रेंड्स, मनी मैनेजमेंट है कि आपको बड़ा पैसा नहीं लगाना है, अपने कैपिटल को ध्यान में रखते हुए, अपने रिस्क मैनेजमेंट को समझते हुए कि कितना रिस्क आप लेने के लिए तैयार हैं या एक ट्रेड में आप कितना लॉस ले सकते हैं, उन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए तब जा कर के आप पूंजी निवेश करिए। आप उतनी क्वांटिटी को ही बाई करिए जिसको आप हैंडल कर सकें, जिसके थोड़ा सा ऊपर नीचे आने से आपको दिक्कत ना हो और आप उस ट्रेड में बैठ सकें। अगर फ्रेंड्स आपने बड़ी क्वांटिटी ले लिया और आपको नॉलेज होने के साथ साथ आपको लग रहा है यहाँ से बाज़ार ऊपर जाएगा और आपने बड़ी क्वांटिटी में बाइंग कर ली और थोड़ा सा भी अगर बाज़ार नीचे आएगा फ्रेंड्स तो वहाँ पे आप डर जाएंगे, क्योंकि आपने क्वांटिटी को बहुत ज़्यादा बढ़ा लिया, अपने अवकाश से ज़्यादा क्वांटिटी आपने बाई कर ली, इसलिए आपको वहाँ पे डर लग रहा है। अगर वो क्वांटिटी आपके लिमिट में रहती तो आपको वहाँ पे डर नहीं लगता, क्योंकि आपको मालूम है कि मुझे यहाँ पे 20 पॉइंट या 30 पॉइंट नीचे आएगा तो मैं स्ट्रेट से एग्जिट हो जाऊँगा। बट अगर आपकी क्वांटिटी ज़्यादा है तो वो 30 पॉइंट का लॉस भी आपको बड़ा लॉस लगेगा और आप वहाँ पे 5-10 पॉइंट के नीचे आने से निकल जाएंगे। बाद में वही ट्रेड फ्रेंड्स आपको टारगेट भी देगा, बट वहाँ पे आप निकल चुके थे क्योंकि आपने क्वांटिटी ज़्यादा लिया हुआ था, इसलिए आप लॉस के डर के कारण निकल गए। तो जब भी आप लिमिट में क्वांटिटी लेके काम करेंगे फ्रेंड्स तो यहाँ पे आपको डर नहीं लगेगा और आप एक सही ट्रेड में सही नॉलेज के साथ बैठ पाएंगे, होल्ड कर पाएंगे। और यहाँ पर फ्रेंड्स मैं आप सभी लोगों को बार बार बोलना चाहूँगा कि आप पहले तो सीखने पे फोकस करिए। सीखने के साथ साथ फ्रेंड्स आप यहाँ पे रियल मनी से बड़ा पैसा लगा के काम मत करिए, या तो आप छोटे पैसे से सीखिए। और अगर आपके पास फ्रेंड्स बिल्कुल कैपिटल कम है और आप पाँच दस हज़ार बीस हज़ार की नौकरी करते हैं और उसके साथ आप शेयर बाज़ार सीखना चाहते हैं तो आपको मैं बोलूँगा आप रियल मनी से काम ना करके आप पेपर ट्रेडिंग ऐप का सहारा लीजिए। आपको गूगल प्ले स्टोर पे पेपर ट्रेडिंग के बहुत सारे एप्लीकेशन मिल जाएंगे, उनको इंस्टॉल करिए। उसके बाद आप यहाँ पे सीखिए। सीखने के साथ साथ आप यहाँ पे बैक टेस्टिंग करिए, पेपर ट्रेडिंग करिए। आप उस एप्लीकेशन के जरिए बाई सेल करिए, उसको आप अपने कॉपी में भी नोट डाउन कर सकते हैं कि आपने यहाँ पे बाई किया था तो आपको टारगेट हुआ या स्टॉप लॉस हुआ, या फिर आप डायरेक्टली पेपर ट्रेडिंग के थ्रू भी कर सकते हैं, वहाँ पे भी आप स्टॉप लॉस वगैरह लगा सकते हैं। जब फ्रेंड्स आपको अपनी एक्यूरेसी समझ में आने लग जाए कि आप कितने ट्रेड में कितना सही हो रहे हो, कितना गलत हो रहे हो, फिर जा कर के आप यहाँ पे रियल मनी से काम करिए। और यहाँ पे फ्रेंड्स जैसा गलती हमने किया ऐसी गलती मत करिए। अगर आपको लॉस हो रहा है या फिर आपने गलती से आपका ट्रेड कोई बाई हो गया, आपने नहीं ध्यान दिया या आपने लेट देखा, तो उसी समय आप वहाँ पे अपने पोजीशन को एग्जिट कर लीजिए। अगर आपको लॉस आपका जो एसएल है जो आपने निर्धारित किया है वो आपको हो रहा है तो, नहीं हो रहा है तो आप एक बार वहाँ पे वेट कर सकते हैं, बट वो लॉस आपके लिमिट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। अगर फ्रेंड्स उस दिन हमने एक छोटा लॉस लेकर के या 100-200 के प्रॉफिट में मैंने उस ट्रेड को एग्जिट कर दिया होता, उसके बाद नेक्स्ट डे से मैं कॉन्फिडेंस के साथ यहाँ पे फिर से ट्रेड करता रहता और मेरी कैपिटल काफ़ी तेज़ी से आगे बढ़ता रहता। बट उस दिन की गलती के बाद से फ्रेंड्स हमने कुछ दिन ट्रेडिंग को भी बंद किया। अब मुझे banknifty में सही ट्रेड लेने में भी डर लग रहा है। उसके पीछे का रीज़न ये है फ्रेंड्स कि क्योंकि हमने दस हज़ार कैपिटल को गंवा दिया और फिर से अब मैं सही चीज़ मुझे जहाँ पे लग रहा है मॉर्निंग में कि banknifty यहाँ से ऊपर जा सकता है, वहाँ पे फ्रेंड्स मैं सोचने में इतना समय लगा दे रहा हूँ कि वो ट्रेड निकल जा रहा है और मैं देख ही रहा हूँ। फिर उसके बाद हम उसी ट्रेड में फिर से एंट्री ले रहे हैं जहाँ पे हमारा रिस्क बढ़ जा रहा है। तो इस वजह से फ्रेंड्स होता क्या है कि जब आपका लॉस बड़ा हो जाएगा तो आप सही चीज़ को भी बाई करने में डरेंगे। तो ये तभी होगा जब आपका मनी मैनेजमेंट पूरा डिसबैलेंस हो जाएगा। तो आपको फ्रेंड्स यहाँ पे लिमिट में काम करना है, इसीलिए मैं बार बार बोलता हूँ कि मनी मैनेजमेंट को ध्यान में रखते हुए काम करिए, ना कि दूसरे का पीएनएल देख के कि उसने हज़ार क्वांटिटी लिया था तो आप भी हज़ार क्वांटिटी लेंगे। तो किसी का पीएनएल मत देखिए फ्रेंड्स, उसका क्या मनी मैनेजमेंट है, उसके पास कितना बड़ा फंड है, ये आपको नहीं मालूम है। आपको अपना फंड मालूम है कि मेरे पास एक लाख रुपए या मेरे पास दस हज़ार रुपये या पचास हज़ार रुपये है, तो आप उस फंड के अनुसार काम करिए। और इसी के साथ साथ फ्रेंड मैं आप सभी लोगों को बोलना चाहूँगा, अगर आपके पास डीमेट अकाउंट नहीं है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको अप स्टॉक का लिंक मिल जाएगा। उस लिंक से घर बैठे आप अपने मोबाइल से बिना किसी चार्ज के अप स्टॉक में डीमेट अकाउंट ओपन करके आप हमारे प्रीमियम लर्निंग ग्रुप के साथ जुड़कर स्टॉक मार्केट से सीख करके पार्ट टाइम काम करके अपने जॉब बिजनेस को साथ में करते हुए काफ़ी अच्छा पैसा कमा सकते हैं। सो आशा करता हूँ फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। सो इस चैनल को शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। सो थैंक यू फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।